ये वीडियो प्रोटीन, विटामिन, अलग-अलग औषधियाँ, अलग-अलग टैबलेट्स, अलग-अलग steroids इसके ऊपर है। वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा क्योंकि ये एपिसोड 28वां है आरोग्य सत्य अंधकार। इसको लेकर मैं ये कुछ जानकारी आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि पिछले बहुत सालों से मैं इस इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ और मेरा कर्तव्य है कि आपको सत्य ज्ञान जो है आरोग्य प्रति सामने रखूं और झूठ का पर्दा, भ्रमितता का पर्दा आपके आंखों से हटाने की कोशिश करूं। प्रोटीन विटामिन अगर ये नाम आता है तो हम देखते हैं जितने भी व्यायाम करने वाले हैं या व्यायाम ना करने वाले भी हो या छोटे-छोटे बच्चे भी हो, उनको प्रोटीन के नाम पर अलग-अलग पाउडर, केमिकल खिलाते हम देखते हैं। खुद के मन से पूछिए, आंखें बंद कीजिए और खुद का मन, अंतःकरण क्या जवाब देगा इसके प्रति, ये खाना चाहिए या नहीं, आपको उत्तर दे देगा। मन कभी झूठ नहीं कहेगा। लेकिन आज आधुनिकता, विज्ञान, साइंस सबसे बड़ा है। कहाँ से कहाँ पहुँच गया विज्ञान। इस पर मनुष्य प्राणी बहुत घमंड करता है और उसी की तरफ झुकता हुआ दिखता है। ये प्रकृति की अगर बात करेंगे, पृथ्वी के बाहर जाकर देखिए अंतरिक्ष में पृथ्वी को मनुष्य प्राणी दिखाई देगा। थोड़ा एक दो या चार किलोमीटर ऊपर जाकर देखिए, हवाई जहाज से देखिए मनुष्य प्राणी को दिखाई देगा। नीचे रहकर मनुष्य प्राणी समझता है कि मैंने सब कुछ पा लिया, मैंने आधुनिकता, साइंस इस नाम पर सब कुछ जीत लिया। नहीं भाई, पहले दो चार सौ साल पहले के मनुष्य सौ सौ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ साल जीते थे, लेकिन आज आधुनिकता के नाम पर जीने वाले पचास वर्ष, साठ वर्ष इस आयु में अलग-अलग रोगों से अंत होता हमें दिखते हैं। चलो, आज का ये एपिसोड प्रोटीन, विटामिन, औषधियाँ इसके ऊपर है, खाने वालों के ऊपर है। खाना चाहिए नहीं चाहिए ये मैं रखूँगा सामने। अगर नहीं भी खाना चाहिए तो कौन सा कौन सा हमें उसके कंपैरिजन में जो प्रकृति का नाम लिया मैंने, प्रकृति से जीवन जीना चाहिए, वो भी मैं आगे रखूँगा इस वीडियो में। और एक एक्सपेरिमेंट, जो प्रोटीन खाते हैं, विटामिन्स खाते हैं और शरीर को फुलाते हैं कुछ ही महीनों में, उनके ऊपर एक एक्सपेरिमेंट में दूंगा मैं कि 10 दिनों में जितना कुछ उन्होंने 2 साल में खुद, खुद को फुला लिया है, सिर्फ 10 दिन में गारंटी से वो पूरा खत्म हो जाएगा। वो जो हवा जो है वो हवा पूरी निकल जाएगी। वीडियो के ये मैं अंत में बताऊंगा वो 10 दिनों का एक्सपेरिमेंट क्या है। तो पहले जान लेते हैं कि ये प्रोटीन विटामिन ये है क्या।
तो एक ही है, हम दर हर रोज़ क्या करते हैं कि डेड फूड खाते हैं, प्रक्रिया किया हुआ मृत अन्न खाते हैं। जो सृष्टि ने दिया उसको गेहूं, ज्वार, चावल वगैरह वगैरह सब्जियां सबको तोड़ दिया, गरम किया, आटा बनाया, अलग-अलग कुछ भी करते हुए उसको प्रोसेस किया और डेड होने के बाद उसको खा लिया, जो कि बाकी बुद्धिहीन प्राणी जैसा का वैसा प्रकृति ने जो दिया है जीवित वो खाते हैं, लेकिन सर्वश्रेष्ठ बुद्धि, सर्वश्रेष्ठ जन्म मनुष्य प्राणी नहीं खाता है। तो एक बात समझनी चाहिए कि हम मृत अन्न क्यों खाते हैं। ठीक है, मृत अन्न हम खा रहे हैं, सभी लोग खा रहे हैं, तो इससे शरीर में वो जो सप्त धातु है, जो खून है, जो कुछ बनता है, जिस सात जो चक्र है, सप्त धातुओं के ऊपर जो हमारा शरीर टिका हुआ है, जो बुनियाद है, वो शरीर में बन ही नहीं पा रही है। कैसे बनेगा मृत अन्न खाने के बाद? तो इसी को मद्देनजर रखते हुए, देखते हुए ऐसी कुछ कंपनियां बिजनेस फॉर्मेट में आगे आ गई। और अगर ये डेड फूड खाने से नहीं बनता है तो ये केमिकल वाला खा लो, कुछ मात्रा में बनेगा, लेकिन कैसा बनेगा? डुप्लीकेट वाला बनेगा। जो रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, ये सप्त धातुएं ये कैसी बनेगी? केमिकल वाली, कमज़ोर वाली बनेगी। और कुछ कुछ फूलना, शरीर को फुगाना, ये, ये, ये कुछ दिखेगा। देख लो, दो चार महीने आप खा लो, वो औषधि खा लो, फिर शरीर को फुलाने वाली, और ठीक है छः महीने खा लो, एक साल खा लो, सौ डेढ़ सौ किलो तक ले जाओ खुद को, मसल गेन करो वगैरह वगैरह। सिर्फ उसको छोड़ दो एक महीने के लिए, फिर देखो आपकी हालत क्या होती है। मैं वो प्रोटीन खाने वाले की बात कर रहा हूँ। पूरा शरीर ढीला ढीला पड़ेगा, स्किन लूज गिर जाएगी, पूरा जो कुछ हवा भर गई थी अंदर नीचे आ जाएगी। क्यों? आप व्यायाम भी करते रहो, आप प्रोटीन को छोड़ दो, व्यायाम करते रहो, फिर भी आपका शरीर दुबला पतला होता हुआ चले देगा। जब तक वो औषधि आप खाते हो तब तक ही वो आप फूला हुआ स्ट्रांग ऐसे महसूस करते हो। सिर्फ स्ट्रांग होना और फूलना यह आरोग्य संपत्ति कमाना नहीं है, समझना पड़ेगा इसको। अगर फूलने के लिए खा ही रहे हैं तो क्या इसको जन्म भर खा सकेंगे क्या हम? सोचना पड़ेगा इसके बारे में। जन्म भर नहीं खा सकेंगे। फिर दो चार साल बना लिए, फिर बॉडी बना दी, शर्ट फिट हो गया और अलग कुछ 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 स्किन पर ग्लो आ गया, कुछ मिनरल्स आ रहे हैं, प्रोटीन, विटामिन, फाइबर सब कुछ मिल रहा है इस केमिकल से। इस, इस एक अंधेरे भरी, अंधेरे में भटकते हुए हमें खुशी मिलेगी और इसके दो चार साल चला देंगे और बाद में इसके रिजल्ट जो है आपको पता लगेगा। लेकिन जो कल गया है उसके बारे में कौन सोचेगा, कल जो खाया है। इस तरीके से जा रहा है मनुष्य प्राणी। बड़े बड़े, मैं, मैं कह रहा हूँ, मतलब आप फॉलो मत कीजिए, बड़े बड़े celebrity star Puneeth Rajkumar, Siddharth Shukla, Michael Jackson, कितने नाम लूं मैं, और बड़े-बड़े बॉडी बिल्डर भी है, ronniecolamn है, ये तो वर्ल्ड में सबसे फेमस थे बॉडी बनाने में। आज क्यों व्हील चेयर पर है, खुद के पैरों के ऊपर नहीं चल सकते वो, क्यों? आप देखो, समझो, सीखो और उसके बाद उस तालाब में उतरने की कोशिश करो। ऐसे अंधेरे में मत जियो, क्योंकि आरोग्य संपत्ति ही सर्वश्रेष्ठ संपत्ति है। चलो, लेकिन ऐसे डेड फूड खाकर तो हम नहीं बैठ सकते। लेकिन मैंने कहा कि डेड फूड खाने से वो प्रोटीन लेना अच्छा ही है, लेकिन जो मनुष्य निर्मित नाम दिया मैंने उसको, साइंस आधुनिकता के नाम पर उस प्रोटीन को हम खा रहे हैं। तो पहले ही मैंने सब्जेक्ट में कह दिया, वीडियो के शुरू में ही कह दिया, प्रकृति बड़ी या विज्ञान बड़ा। तो हमें भी पता है कि प्रकृति ही बड़ी है, नेचर सबसे बड़ा है। तो नेचर में क्या है, ऐसे, ऐसे खाना पीना है, खाना पीना जो मेरे पहला एक वीडियो है उसमें मैंने अन्न, सात्विक अन्न कैसा होना चाहिए इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई है, उसके ऊपर आप जरूर जाकर देख सकते हो कि मनुष्य प्राणी का जैसे प्रकृति ने दिया है खाने का तरीका है क्या, आप देख सकते हो। चलो, समझ में आया होगा मैंने इस वीडियो में क्या कहा है आपसे कि प्रोटीन विटामिन की दुनिया सिर्फ फुलाने वाली है। एक महीने में तो वो मुर्गी का बच्चा बचपन में उसको इंजेक्शन देते हैं और एक महीने में उसको फुला देते हैं, ना वो अंडे दे सकती है, उसका हैसियत खासियत जो है उसकी ख़त्म ही कर दिया उसको, सिर्फ काटने के लिए उसको फुला देते हैं, वज़न भरने के लिए उसको फुला देते हैं। क्यों भाई, हम कलयुग में जीते हैं, डेढ़ सौ करोड़ का देश है, सोचो अपने अपने स्वार्थ के लिए कौन, कोई भी किसी भी हद तक जा सकता है। हम हर रोज़ देख सकते हैं स्वार्थ क्या है, मोह क्या है, माया क्या है। तो आरोग्य संपत्ति सर्वश्रेष्ठ संपत्ति है, इसको समझो, योग्य चुनाव करो और यह आरोग्य संपत्ति प्राप्त करने की कोशिश करो। कुछ इस वीडियो के बारे में तथ्य लगते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिए, वीडियो को शेयर कीजिए और अगर नए हो चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं हर रोज़ नए नए वीडियो डालने की मैं कोशिश करता हूँ। आपको लगता है कि इस सब्जेक्ट पर किसी आपके, अ, ध-, स-, माइंड में कुछ सब्जेक्ट है कि आप इस वीडियो, इस सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो कीजिए, तो मैं ज़रूर कोशिश करूँगा वो उस वीडियो पर को, अ, वीडियो करने की। तो कमेंट बॉक्स में लिख ज़रूर कुछ लिखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।